अगर आपको cake बनाना झंझट लगता है तो फिर आज बिना झंझट बिना मेहनत, ना इसमें Maida है, ना बेकिंग पाउडर, ना बेकिंग सोडा, इस इंस्टेंट cake को आप फटाफट बना सकते हैं और इसका टेस्ट भी ज़ोरदार रहता है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए फिर बनाते हैं। तो चलिए आज बनाते हैं बिना मेहनत बिना झंझट वाला इंस्टेंट cake. उसके लिए यहाँ पे मैं ले रही हूँ पाँच पैकेट happy happy biscuit. ये छोटा साइज़ वाला बिस्किट है, पाँच रुपये वाला, आप चाहें तो दस रुपये वाला भी ले सकते हैं। अब सारे बिस्किट को रैपर से निकाल लेते हैं। इस बिस्किट का चॉकलेटी टेस्ट रहने के कारण बहुत ही ज़्यादा ज़ोरदार चॉकलेट cake बन के रेडी होता है। जैसे ही आप cake बना के रेडी करेंगे, चुटकी में सारा cake फिनिश हो जाएगा और ये बहुत महंगा भी नहीं पड़ता है, एक पैकेट पाँच रुपये में मिलता है। तो आप आसानी से चॉकलेट cake घर में बना सकते हैं। और आजकल बच्चे घर में रह रहे हैं तो मम्मी कुछ खाना है, cake बना दो, तो आप इंस्टेंट इस cake को बना सकते हैं। आप देखिए हमने सारे बिस्किट को निकाल लिया है प्लेट में। अब इसे हमें ग्राइंड करना है। बस एक जार में सारे बिस्किट को जैसे तैसे तोड़ के डाल दो। जैसे भी डालोगे ये पिसना ही पिस जाएगा आसानी से मिक्सी में। बस अब हमने सारे बिस्किट को जार में डाल दिया है। अब इसमें हम डालेंगे तीन चम्मच चीनी। यदि आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं खाना तो आप एक चम्मच और डाल सकते हैं। बस अब इसे हमें ग्राइंड कर लेना है। एक दो बार मिक्सी चलाएंगे पूरी अच्छी तरह से ये बिस्किट ग्राइंड हो जाएगा। अब देखिए पूरा अच्छी तरह से ग्राइंड हो गया बिस्किट। अब एक बड़े बर्तन में इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इसे क्या बोलें, बिस्किट का पाउडर, चूरा, मिक्सचर, जो भी बोलना है, जो इच्छा है वो बोल लो। अब देखिए अब इसमें हमने ट्रांसफ़र कर लिया एक बड़े बर्तन में। अब इसमें हम डालेंगे दूध। दूध बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है। अब देखिए मैं यहाँ पे एक कप दूध ले रही हूँ, अभी आधा कप दूध डालूंगी क्योंकि बिस्किट के पाउडर में बहुत ज़्यादा दूध नहीं लगता है। अब इस तरह से मिक्स करना है। यदि बच्चे देख लिए कि मम्मी cake बना रही है तो पूछते रहते हैं कि मम्मी cake बना, cake बना। अब देखिए जो बचा हुआ दूध है उसे भी डाल देंगे। अब इसे थोड़ी देर के लिए मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करना है, इतने अच्छे से मिक्स करना है कि इसमें जो भी थोड़ा सा बिस्किट का बड़ा बड़ा पीस है वो अच्छे से घुल जाए। अब इस मिक्स को एकदम गाढ़ा रखना है, बहुत पतला नहीं करना है। जैसे भी आप स्पून से गिराएंगे तो वो धीरे धीरे गिरेगा और अचानक से पूरा गिर जाएगा तो पतला हो गया। तो बस इतना ही गाढ़ा हमें रखना है। अब एक cake टिन लेंगे, जिसमें आप cake बनाते हैं वो आप ले लो। अब इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे, तेल, रिफाइन, बटर कुछ भी आप डाल सकते हैं जो इच्छा है। बस अब हल्का सा इसे ग्रीस कर लेंगे, बहुत ज़्यादा मैं नहीं डाल रही हूँ। ब्रश से भी कर सकते हैं या फिर हाथ से, जैसे भी सुविधा लगे आप आसानी से कर लो। अब इसमें हम थोड़ा सा आधा चम्मच कोको पाउडर स्प्रिंकल करेंगे। Maida डालने से cake बहुत ज़्यादा वाइट वाइट हो जाता है, इसलिए कोको पाउडर मैं प्रीफर करती हूँ डालना। अब इस तरह से हिला हिला के पूरे में फैला लेंगे। अभी देखिए पूरे अच्छी तरह से फैल गया है। अब cake को फुलाने के लिए मैं यहाँ पे इनो का यूज़ कर रही हूँ, ना कोई बेकिंग सोडा ना बेकिंग पाउडर। इनो से बहुत ही अच्छा cake फूल के रेडी होता है और बहुत ही स्पंजी बनता है, एकदम मार्केट जैसा। अब इसमें हम आधा चम्मच इनो डालेंगे, पूरा पैकेट नहीं डालना है, आधा डालेंगे और आधा बचा लेंगे। अब देखिए इतना डालेंगे, अब इसमें बचा हुआ है मैं छोड़ दूँगी अभी इसे।
अब इसके ऊपर थोड़ा सा दूध डालेंगे और दूध डाल के इसे पूरे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बस इस प्रोसेस को आपको जल्दी करना है, ज़्यादा मिक्स नहीं करना है। बस दो बार ऐसे मिक्स करेंगे कि पूरा इनो अच्छे से बैटर में मिक्स हो जाए। देखिए बस हल्के हल्के हाथ से करना है, बहुत स्पीडली नहीं करना है। अब देखिए पूरा अच्छा से मिक्स हो गया है। अब हमने जो cake टिन लिया है अब उसमें हम बैटर को डाल देंगे। अब ये रेडी हो गया, अब इसे हम बेक कर लेंगे। अब एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई को पाँच मिनट पहले हमने तेज़ आंच में गर्म करके रख लिया था। अब इसमें स्टैंड डालेंगे। अब उसके ऊपर cake टिन डाल के इसे कवर करके 45 मिनट के लिए छोड़ देंगे एकदम लो फ्लेम में। अब 45 मिनट हो गया, अब हम cake को चेक कर लेते हैं। उसके लिए एक स्टिक डालेंगे या स्पून भी डाल सकते हैं, चाकू डाल सकते हैं। यदि चिपक रहा है तो आपका cake नहीं बना है। अब ये cake बन के रेडी हो गया। अब इस cake को आधा घंटा के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए। अब ये ठंडा हो गया, अब इसे हम डिमोल्ड कर लेंगे। उसके लिए एक प्लेट को ऊपर से रखेंगे और इस तरह से टैप करेंगे टीन को। बस आप इस तरह से टैप करेंगे, आसानी से ये cake निकल जाएगा बाहर। यदि आपके बच्चे ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं तब तो फिर आसानी से निकल जाएगा cake, और यदि वो सोचते हैं कि नहीं गर्म में ही मम्मी जल्दी जल्दी दे दो खा लूँगा, तब तो फिर ये cake निकलेगा ही नहीं बाहर। अब फ्रेंड्स आपको मैं पास करके दिखाती हूँ कि ये cake कितना ज़्यादा स्पंजी बना है, एकदम ज़्यादा स्पंजी बना है, ना कोई मेहनत ना कोई झंझट। आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट cake बन के रेडी हो गया। अब इस cake को देख के कोई कह नहीं सकता है कि ये घर की बनी हुई cake है, इतना स्पंजी इतना सॉफ्ट कि मुंह में जाते ही घुल जाएगा। अब मैं आपको इसे कट करके दिखाती हूँ कितनी आसानी से ये कट हो रहा है। तो फ्रेंड्स आप इस cake को एक बार ज़रूर ट्राई कर रहे हैं और देखेंगे कि आप बनाएंगे तो आपके बच्चे को कितनी ज़्यादा पसंद आएगी। फ्रेंड्स अगर आज आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।